अन्य मुख्यमंत्री जी के अध्यक्षता में आवदा प्रवंद समिती की बैठक आयोजित की गई है उसमें 17 जिले ऐसे होंगे जिन जिलों में कच्छा एक से लेके मतलब सारे कच्छा चालू कर दी जाएंगे मतलब एक क्लास से लेके जो निचला क्लास है उससे लेके उच इस तरहीं क्लास चालू कर दी जाएंगे कि बाल साथ जिले ऐसे हैं धनबाद आपको राची पुर्वी सिंभूम बुकारो चत्रा देवघर सराइकेला सिम्डेगा इन साथ जिलो में क्लास नौ से उपर सारे कच्छा खोल दी जाएंगे कॉलेज बगरा सारा इसी के साथ जिम सारे खोल दी जाएंगे जितने स्टेडियम है स्पोर्ट्स एथुरिटी जारी रहेगी चालू कर दी जाएगी केवल उसमें जो कोई भी स्टेडियम में जो खेल कायोजन होता तो दर्शक द्रिगा जो है वो बंद रहेगी बात बकी स्पोर्ट्स की सारी एक्टिविटी चालू रहेगी इसी के साथ जो हमारे कोचिंग वगरा सेंटर है पठन-पठन के वो भी चालू रहेंगे और हम लोगों ने बहुत रिलेक्शेशन देने का प्रयास किया है लेकिन रात आट बजे जो बंदी थी वो अभी तक्काल रहेगी उसका हम लोग आके फिर समिक्षा कर रहे हैं ठीक है तो इस तरीके से हमारी जो है व्योस्ता है और जो साधी बिवा में सो आदमी के जगा यह बस आज नोटिफिकेशन जारी होगा तो जब नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा आज हमारे चीफ सेकेटरी साहब उसमें साइन कर देंगे तो यह जैसे अधिस उचना जारी हो जाएगी अधिस उचना जारी होते के साथ यह हो जाएगा साथ जिले में क्लास 9 से उपर के सभी 9 से उपर के सभी क्लास खोल दी जाएंगे कॉलेज वगरा सारा और 17 जिले में सभी पठन पाठन का काम छोटे से लेके बड़े इस तर तक रहेगा अब तो ये तो देखिया अभी चालू कि अभी इसका फिर विवेशना होगी यदि माली जब करोना कम होता है तो रिलेक्सेशन बढ़ेंगे करोना बढ़ेगा तो रिलेक्सेशन घटेंगे इसकी समिक्षा कर रहे हैं हम लोग साथ जिले ऐसे होंगे आप थोड़ा कंफ्यूज नहीं करें साथ जिले ऐसे होंगे जिसमें कक्षा नौ से क्लास चालू किया जाएगा 17 जिले ऐसे होंगे जिनको जो है क्लास वन से कच्छा चालू कर दे जाएगे जहां नहीं हो रहा है वो नाम एक बार फिर दो राद है तो खिलियर हो जाएगा रांची वोकारो सिम्देगा चत्रा पुर्वी सिंभूम देवगर सराइकेला सिम्देगा इन जगह केस बढ़े हैं इस जगह केस थोड़े अभी बढ़े हैं इसकी समिक्षा की जा रही है जैसे जैसे वहां भी केस कम होंगे उस पर विचार होगा और रेस्टूरेंट आधी में जो जो वो उस पर वो सौ लोगों की जगह है दो सौ लोग जो हैं साधी बिभास अमारों में सामील हो सकते हैं और रेस्टूरेंट तो आपको मालूम है यह अथावत चालू है ठीक शुक्रिश्यानने वाले झालू है